Topic we will study about silk. Silk fiber is obtained from the cocoon of the silk moth. Silk silk fiber जो होता है वो सिल्क मोथ के कोकून से ऑब्टेन किया जाता है। Silk moth just like a butterfly. The breeding, the breeding, breeding, the management, breeding and management of silkworms of for production of silk is called sericulture. Silk के प्रोडक्शन के लिए सिल्क वार्म का मैनेजमेंट और ब्रीडिंग करना ये सेरिकल्चर कहलाता है। Sericulture means rearing of silk worms for commercial purpose. Commercial purpose के लिए सिल्क वार्म को पालना ये सेरिकल्चर कहलाता है। Life of silk moth and to get silk from cocoon. Cocoon से सिल्क को ऑब्टेन करना और सिल्क मोथ की लाइफ। फर्स्ट पॉइंट, मोथ जो फीमेल मोथ होती है, female moth, female butterfly lays eggs, then they hatch eggs to give silkworm. Silkworm वो कैटरपिलर होता है, ये लार्वा, लार्वा होता है। They hatch eggs to give larva. Larva देने के लिए वे अंडे को सेती हैं। उसके बाद अंडे के बाद लार्वा ऑब्टेन होता है, सिल्क वार्म कैटरपिलर ऑब्टेन होता है। Silk worm eat mulberry, mulberry leaves and grow in size. Silk worm जो होते हैं कैटरपिलर, कैटरपिलर या लार्वा जो होते हैं वो मलबेरी लीव्स को खाते हैं, उसके बाद धीरे धीरे साइज में वो बड़े होते हैं। During this phase they shed their skin four times, और इस फेज के दौरान वे फोर टाइम्स अपनी स्किन को शेड करते हैं। Shedding of skin is called moulting, और जो स्किन की शेडिंग है, स्किन की शेडिंग उसको हम मोल्टिंग कहते हैं। स्नेक भी अपनी स्किन को शेड करता है, वो भी रिमूव करता है स्नेक भी। Silk worms being begin silk worms begin spinning their cocoons. Silk worm अपने कोकून को लगातार वो स्पिन करता रहता है और एट की फॉर्म में, इंग्लिश के एट लेटर जो होता है, इंग्लिश के एट लेटर की फॉर्म में लगातार वो स्पिन करता रहता है और आ, अपने चारों ओर प्रोटीन्स रिलीज़ करता है, सेक्रेट करता है और वो धीरे धीरे जब वो एयर के एक्सपोज में, एयर के एक्सपोज में आती है तो उस केस में वो बहुत हार्ड हो जाता है। हार्ड होने की केस में फिर कोकून बन जाता है। Silk farmers collect cocoon. Silk farmer जो होते हैं वो कोकून को कलेक्ट करते हैं। Filaments are obtained from cocoons by the process called reeling. Filament जो होते हैं वो कोकून से ऑब्टेन किए जाते हैं बाय द प्रोसेस. एक प्रोसेस रीलिंग की प्रोसेस होती है उसी के थ्रू, और फिलाचर बोलते हैं उसको। They silk fibre, then silk fibres are spun into silk thread. तब सिल्क फाइबर्स जो होते हैं वो सिल्क थ्रेड में स्पन कर लिए जाते हैं, सिल्क थ्रेड में चेंज कर दिए जाते हैं, कन्वर्ट कर दिए जाते हैं।
You can see figure. Firstly ये मेल और फीमेल दो ये मोथ हैं, एडल्ट मो-, मोथ। तो जो अंडा देने की प्रोसेस जो होती है, एग्स देने की प्रोसेस वो फीमेल करती है। तो फीमेल फर्स्ट पॉइंट, ये सबसे पहले ये eggs, lays eggs female, moth mulberry leaves पर दी है। उसके बाद ये लार्वा यहाँ पर ऑब्टेन हुआ है, अ, लीव्स पर। लार्वा धीरे धीरे जो कैटरपिलर होता है वो मलबेरी लीव्स को खाते हैं। उसके बाद धीरे धीरे बड़े होते हैं, सिल्क वार्म कैटरपिलर बन जाता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस जो होती है, और वो सिल्क वार्म अपने चारों ओर जो है वो प्रोटीन को सेक्रेट करते हैं धीरे धीरे, और वो जब एयर के एक्सपोज में आती है तो टफ हो जाता है, बहुत हार्ड हो जाता है और वो कोकून बन जाता है उसके चारों ओर। फिर उसके बाद, अ, cocoon with developing moth, developing moth के साथ ये कोकून, कोकून होता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस जो है मेल या तो फीमेल वो बने, बन जाते हैं। इस प्रोसेस को हम, अ, पॉइंट के हिसाब से, अ, हम याद कर सकते हैं। Point to be noted, first point female silk moth, उसके बाद एग्स, फिर उसके बाद लार्वा या सिल्क वार्म होता है, लार्वा को ही हम सिल्क वार्म कहेंगे। फिर उसके बाद मलबेरी लीव्स, उसके बाद मोल्टिंग या मीन्स शेडिंग ऑफ स्किन, उसके बाद कोकून बनता है। These cocoons are boiled by farmers, इन कोकून्स को फार्मर्स के द्वारा बॉयल कर लिया जाता है। फिर उसके बाद फाइबर्स या फिलामेंट, ये जिसको हम, अ, रीलिंग कहते हैं, फाइबर्स या, अ, फिलामेंट्स ऑब्टेन किया जाता है फार्मर्स के थ्रू। उसके बाद reeling is spun into thread, reeling को हम थ्रेड के फॉर्म में स्पन कर देते हैं, थ्रेड के फॉर्म में हम कन्वर्ट कर देते हैं। फिर डाइंग की प्रोसेस होती है, फिर उसके बाद वीविंग की प्रोसेस होती है, फिर उसके बाद फैब्रिक हमें मिलता है।